जारखन में बालू खनन पर राच्य व्यापी रोख लगा दी गई है, 10-15 अक्टोबर तक ये रोख लगाई गई है, खनीजविकास निगम ने सभी 10 जिलों को पत्र भेजा है, NGT की नई गाइडलाइन के तहट रोख लगाई गई है, मांसुन के चार महिने बालू खनन पर रोख रहेगी, पहले सालों भर बालू खनन होता था, लेकिन अब NGT की जो नई गाइडलाइन है और उसके मताबिक जो मांसुन के चार महिने हैं, उस दौरान बालू खनन नहीं होगा मांसुन के चार महिने बालू खनन पर रोख लगाई गई है और जिससे निर्मान कार में थोड़ी मुश्किले आ सकती हैं, बालू के दाम में भी इजाफा हो सकता है NGT की नई गाइडलाइन उसके तहट बालू खनन पर फिलहाल रोख लगा दी गई है जो मांसुन के चार महिने होते हैं इस तोरान बालू खनन नहीं होगा, बालू खनन पर रोख लगा दी गई है पहले सालो भर बालू का खनन होता था लेकिन जो नई गाइडलाइन नग्टी की आई है उस तोरान बालू खनन चार मेने मौसुन के वक्त नहीं होगा ये पर्यवरन के हित में ये फैसला लिया क्या है एंचीटी की तरफ से या पंदरा जून से पंदरा अक्टूबर तक बालू खनन पर रोख लगी है इस तोरान निर्मान कारे की जो कमपनिया है या फिर जो निर्मान कारे करा रहे हैं उन्हें दिकते हो सकती हैं बालू मिलने में क्योंकि बालू खनन पूरी तरह से इन चार महिने बंद रहेगा झाल, निर्मान से ओले घख मेंजाए ओिन्हें बालू है